सोने से पहले दूध में मिलाकर ये एक चीज़ इम्यूनिटी बढ़ाने के साथ देता है अनगिनत फ़ायदे। दूध सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं दूध के साथ देसी घी मिलाने से काफ़ी फ़ायदे होते हैं और काफ़ी सेहत संबंधी समस्याओं से आपको ये बचाता है। Welcome back to my channel viewers, आज मैं शेयर करती हूँ आपके साथ एक गिलास दूध में एक चम्मच घी मिलाने से आपको क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो व्यूअर्स जान लेते हैं, वीडियो को पूरा फॉलो कीजिएगा जिससे आपको पूरी जानकारी मिल सके। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आपने Samita's Corner को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो मिलती रहें। बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। कई पोषक तत्वों से भरपूर घी हमारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। ये न सिर्फ खाने का स्वाद बढ़ाता है बल्कि हमारी सेहत भी बढ़ाता है। आज हम आपको बताएंगे घी से होने वाले गजब के फ़ायदे के बारे में। फ्रेंड्स आइए जान लेते हैं दूध में घी मिलाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। पोषक तत्वों का अवशोषण बढ़ाए। दूध और घी को एक साथ पीने से शरीर में पोषक तत्व, तत्वों का एब्जॉर्प्शन बढ़ता है। घी में ब्यूटिरिक एसिड होता है। यह एक शॉर्ट चेन फैटी एसिड है जो फैट में घुलनशील विटामिन जैसे A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है। ये अभी विटामिन हमारे स्वास्थ्य के लिए जो है महत्वपूर्ण होते हैं। यह इम्यून सिस्टम को बेहतर जो है बनाता है। पाचन तंत्र में सुधार। एक गिलास गर्म दूध में एक चम्मच घी मिलाने से पाचन तंत्र में काफ़ी सुधार रहता है, यानी आपकी जो है डाइजेशन जो है वो अच्छा रहता है। घी खाना स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभदायक है और अगर इसे दूध में मिला के खाया जाए तो इससे काफ़ी अच्छा जो है आपका पाचन तंत्र रहेगा और आपको अच्छी भूख भी लगती है। नेक्स्ट है हड्डियों को करे मजबूत। हड्डियों को जो है घी और दूध का कॉम्बिनेशन काफ़ी मजबूत करता है और दांतों के लिए भी ये बहुत ज़रूरी है। ऐसे में इसमें घी मिलाकर पीने से घी में मौजूद विटामिन के टू शरीर को कैल्शियम एब्जॉर्ब करने में मदद करता है। नेक्स्ट है सूजन को करे कम। घी में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो जोड़ों में होने वाले दर्द और सूजन को कम करते हैं। घी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो शरीर को फ्री रेडिकल से होने वाले नुकसान से बचाता है। नेक्स्ट है बूस्ट ऑफ इम्यूनिटी। दूध में विटामिन और खनिजों का एक अच्छा जो है स्रोत है जो मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली के लिए बहुत ज़रूरी है, जो शरीर को संक्रमण को होने से बचाता है। Good for skin and hair health. स्वस्थ त्वचा और बालों के लिए गुणकारी है दूध। दूध प्रोटीन का एक बहुत अच्छा सोर्स है जो स्वस्थ त्वचा और बालों के लिए बहुत ज़रूरी है। वहीं घी में फैटी एसिड होते हैं जो बालों को मॉइस्चर करता है। नेक्स्ट है सर्दी जुकाम से बचा। दूध और घी दोनों में एंटीवायरल और जीवाणुरोधी गुण होते हैं जो गले की खराश, खांसी और छींक से राहत दिलाते हैं। घी इन्फेक्शन को रोकता है और भीतर से आपको मजबूत बनाता है, यानी आपको पोषण देता है।
गुड फॉर स्टेमिना, बढ़ेगी ताकत। दूध के साथ घी पीने से शारीरिक शक्ति बढ़ती है और देर तक काम करने में आप सक्षम हो पाते हैं। दूध पीने से दांत और हड्डियां मजबूत बनती हैं। यह आंतों को नरम रखता है। यह पाचन तंत्र को भी मजबूत बनाता है। गुड फॉर वीकनेस, कमजोरी के लिए फ़ायदेमंद। दूध और घी दोनों में कैल्शियम, प्रोटीन होते हैं और हेल्थ फैट होता है जो मांसपेशियों को बढ़ाता है और हड्डियों को मजबूत बनाते हैं। ये सफ़ेद ड्रिंक दिमाग को तरोताज़ा रखता है। दूध में घी मिलाने से इसकी शक्ति बहुत बढ़ जाती है। इस आयुर्वेद में अमृत छिपा है, यानी इसे इसे अमृत माना गया है। बढ़ते वजन के लिए फ़ायदेमंद। दूध बढ़ते वजन के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। शरीर के बढ़ते वजन को दूध और घी खाना काफ़ी कम कर देता है। वज़न को कम करने के लिए दूध के साथ घी का सेवन करना चाहिए। दूध में घी मिलाकर पीने का सही तरीका क्या है? इसके लिए आप एक गिलास दूध गर्म करें, इसमें थोड़ा सा घी मिलाएं और इसे जो है पी लें। इससे आपकी इम्यूनिटी मजबूत होगी। सुबह खाली पेट दूध के साथ घी पीने से आपके पाचन तंत्र और मेटाबॉलिज्म में सुधार होता है। दूध में घी मिलाकर पीने का सही समय क्या है? बहुत से लोग दूध में घी मिलाकर पीने की सलाह देते हैं। घी वाला दूध आपकी ऑल ओवर हेल्थ को अच्छा रखता है। दूध को पीने का सही समय जो है वो आप दूध कभी भी पी सकते हैं, पर बहुत अच्छा जो समय रहेगा वो रात का है। रात में इसका सेवन बेहतर नींद भी दिला सकता है और आपको जो है रात को दूध का सेवन ज़रूर करना चाहिए। ये काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। धन्यवाद।